Friends नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों को welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आई जी टी वी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज के अंतर्गत साप्ताहिक राशिफल, your weekly horoscope. और ये साप्ताहिक राशिफल है सोमवार बीस फरवरी दो हज़ार तेईस से लेकर रविवार छब्बीस फरवरी दो हज़ार तेईस तक का। इस साप्ताहिक राशिफल में हम बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के साप्ताहिक राशिफल की, राशि अनुसार उपायों के साथ में। साथ ब साथ आपको बताएंगे तीन विशेष पर्वों से संबंधित उपाय, महा उपाय। इसके साथ साथ बात करेंगे साप्ताहिक राशिफल में ग्रह और गोचर की, बताएंगे आपको विभिन्न गोचर का हल, कौन सा ग्रह कब गोचर कर रहा है। इसके साथ साथ बात करेंगे विशेष पर्वों के बारे में, पूरे सप्ताह भर के विशेष पर्व, और आपको बताएंगे शुभ योगों के बारे में कि पूरे सप्ताह में कौन से शुभ योग रहने जा रहे हैं। तो चलिए साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे ग्रह और गोचर की। यह सप्ताह सोमवार बीस फरवरी दो हज़ार तेईस से शुरू होकर रविवार छब्बीस फरवरी दो हज़ार तेईस तक रहेगा। इसमें ग्रह गोचर ऐसे रहेंगे कि सूर्य का सफर कुंभ राशि में धनिष्ठा नक्षत्र के चौथे चरण से शतभिषा नक्षत्र के तीसरे चरण तक रहेगा। चंद्रमा का सफर मकर राशि में धनिष्ठा नक्षत्र से वृष राशि में कृतिका नक्षत्र तक रहेगा। मंगल का सफर वृष राशि में रोहिणी नक्षत्र से वृष राशि में मृग मृगशिरा नक्षत्र तक रहेगा। बुध का सफर मकर राशि में श्रवण नक्षत्र के तीसरे चरण से मकर राशि में ही धनिष्ठा नक्षत्र के दूसरे चरण तक रहेगा। बृहस्पति का सफर मीन राशि में उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र के चौथे चरण से मीन राशि में रेवती नक्षत्र के पहले चरण तक रहेगा। शुक्र का सफर मीन राशि में उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र के पहले चरण से मीन राशि में ही उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र के चौथे चरण तक रहेगा। और शनि का सफर अस्त अवस्था में धनिष्ठा नक्षत्र के चौथे चरण से आगे बढ़ेगा। तो चलिए बात करते हैं इस सप्ताह के विशेष पर्वों के बारे में। देखिए, सप्ताह की शुरुआत सोमवार बीस फरवरी फागुन अमावस्या और सोमवती अमावस्या से होने जा रही है, बड़ा विशेष दिन है। और मंगलवार इक्कीस फरवरी दो हज़ार तेईस को फुलेरा दूज फागुन चंद्र दर्शन मनाया जाएगा। गुरुवार तेईस फरवरी को विनायक चतुर्थी, शनिवार पच्चीस फरवरी को स्कंद षष्ठी, रविवार छब्बीस फरवरी को भानु सप्तमी और फागुन कार्तिकाई दीपम पर्व मनाया जाएगा। बात करते हैं इस सप्ताह के शुभ योगों के बारे में। इस सप्ताह में रवि योग रहेगा गुरुवार तेईस फरवरी, शनिवार पच्चीस फरवरी को। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा गुरुवार तेईस फरवरी, शुक्रवार चौबीस फरवरी को। त्रिपुष्कर योग रहेगा मंगलवार इक्कीस फरवरी, रविवार छब्बीस फरवरी को। इस सप्ताह में विवाह मुहूर्त रहेंगे बुधवार बाईस फरवरी और गुरुवार तेईस फरवरी को।
तो चलिए अब साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करते हैं। बताते हैं आपको मेष से लेकर मीन राशि का साप्ताहिक राशिफल राशि अनुसार उपायों के साथ में, और साथ साथ आपको बताएंगे पर्वों से संबंधित तीन महा उपाय। शुरुआत करते हैं साप्ताहिक राशिफल की। पहली राशि मेष यानी Aries के साथ में। मेष राशि वालों, धैर्यशीलता में कमी रहेगी, शिक्षा में व्यवधान आएंगे, मित्रों के सहयोग से कारोबार विस्तार होगा, घरेलू जीवन सुखी रहेगा, कार्यक्षेत्र में परिश्रम की अधिकता रहेगी, आय में व्यवधान आएंगे, नौकरी में परिवर्तन के योग हैं। उपाय ये करें कि भगवान नारायण पर हल्दी चढ़ाएं। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कामकाज में उत्साह रहेगा, मन शांत रहेगा, पिता की को सेहत में विकार आएंगे, माता से आर्थिक सहयोग मिलेगा, किसी मित्र से भेंट होगी, बौद्धिक कार्यों में धनार्जन होगा, खर्चों में वृद्धि होगी, सेहत को लेकर सचेत रहें। उपाय ये करें कि शनिदेव के निमित्त चमेली के तेल का दीपक करें। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। भावनाएं अपनी वश में रखें, आत्मविश्वास में कमी आएगी, पारिवारिक जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, पारिवारिक बुजुर्गों से धन लाभ होगा, भाई बहन से सहयोग मिलेगा, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, दफ्तर में अधिकारी सहयोग देंगे। उपाय ये करें कि मिथुन राशि वालों महाकाली पर गुलाब के फूल चढ़ाएं। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों, आत्मबल में कमी आएगी, सेहत के प्रति सचेत रहें, परिवार में धार्मिक कार्य होंगे, संचित धन में कमी आएगी, कला व संगीत में रुचि बढ़ेगी, वस्त्रों पर खर्चा बढ़ेगा, कार्यक्षेत्र में वृद्धि के योग हैं, खर्चों में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि भगवान विष्णु पर तुलसी पत्र चढ़ाएं। तो समय है अब पर्व विशेष उपाय का, और पर्व विशेष है सोमवती अमावस्या। तो देखिए क्या करें, पीपल पर दूध चढ़ाएं और पीपल की एक सौ आठ परिक्रमा लगा लें दूध चढ़ाकर, इससे हर क्षेत्र में निश्चित सफलता मिलेगी। बात करते हैं पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। सिंह राशि वालों, मन में असंतोष रहेगा, पढ़ाई में रुचि रहेगी, घरेलू जीवन सुखी रहेगा, नौकरी में तरक्की के योग हैं, संपत्ति का विस्तार होगा, वाहन के रखरखाव पर खर्चा होगा, खानपान में रुचि बढ़ेगी, अफसरों से मतभेद के योग हैं। उपाय ये करें कि हनुमान मंदिर में जलेबी चढ़ाएं। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। कारोबार में विस्तार की योजना बनाएंगे, भाई बहन मदद करेंगे, परिश्रम की अधिकता रहेगी, घर में शुभ कार्य होंगे, कार्यक्षेत्र में परिवर्तन आएगा, आयात निर्यात के कारोबार में लाभ के योग हैं, माता का सानिध्य मिलेगा। उपाय ये करें कि महालक्ष्मी के निमित्त चमेली के तेल का दीपक करें। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। मानसिक अशांति रहेगी, धैर्यशीलता बनाए रखने के प्रयास करें, पिता की सेहत पर ध्यान दें, पारिवारिक मनमुटाव की संभावना है, आय के साथ खर्च भी बढ़ेंगे, दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी, आत्मविश्वास से परिपूर्ण रहेंगे। उपाय करें कि भैरव देव पर केले चढ़ाएं। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। वाणी में कठोरता रहेगी, संसाधनों के प्रति रुझान बढ़ेगा, माता से मतभेद के योग हैं, संचित धन में वृद्धि होगी, नौकरी में अवसरों का सहयोग मिलेगा, तरक्की के मार्ग प्रशस्त होंगे, संचित धन में बढ़ोतरी के योग हैं। उपाय ये करें कि शिवलिंग पर गेहूं चढ़ाएं। तो दोस्तों अब समय है पर्व विशेष उपाय का, और पर्व विशेष है फुलेरा दूज। देखिए खास दिन है जब भगवान श्री कृष्ण का फूलों से पूजन किया जाता है। तो ऐसे क्या करें आप, देखिए एक पान के पत्ते पर चंदन से अपने प्रेमी का नाम लिख लें या प्रेम लिखकर उस पर दो लाल गुलाब के फूल रखकर पान के पत्ते पर भगवान श्री राधा कृष्ण के मंदिर में चढ़ा दीजिए। आश्वस्त करता हूं प्रेम जीवन में निश्चित सफलता मिलेगी।
तो बात करेंगे अब नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। धनु राशि वालों आत्मसंयत रहें, भाषा पर नियंत्रण रखें, धार्मिक कार्यों में भाग लेंगे, रहन सहन कुछ असहज रहेगा, संपत्ति में बढ़ोतरी के योग है, नौकरी में तरक्की के योग हैं, आय में वृद्धि होगी, कारोबारी यात्रा से धन लाभ होगा। उपाय ये करें कि पानी में अक्षत डालकर सूर्य को अर्घ दें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। छात्रों की शिक्षा में रुचि रहेगी, संपत्ति के रखरखाव पर खर्च बढ़ेंगे, दाम्पत्य अशांत रहेगा, जीवन साथी की सेहत में विकार आएंगे, संतान की सेहत भी नरम रहेगी, चिकित्सा पर खर्च बढ़ेंगे, रहन सहन असुविधापूर्ण रहेगा। उपाय ये करें कि देवी दुर्गा पर हरे मूंग चढ़ाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। परिजन सहयोग देंगे, परिवार के साथ में धर्मस्थल जाएंगे, खान पान के प्रति सचेत रहेंगे, स्वास्थ्य में गड़बड़ी हो सकती है, पुराने मित्रों के सहयोग से रोजगार के अवसर मिलेंगे, इच्छा विरुद्ध कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी मिलेगी। उपाय ये करें कि महालक्ष्मी पर गुलाबी फूल चढ़ाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। मन प्रसन्न रहेगा, अत्याधिक गुस्सा करने से बचें, माता से वैचारिक मतभेद के योग हैं, दैनिक आय में वृद्धि होगी, रहन सहन कष्टकारी रहेगा, वस्त्र आदि पर खर्चों में वृद्धि होगी, माता के स्वास्थ्य विकार सता सकते हैं। उपाय ये करें कि शिवलिंग पर लाल फूल चढ़ाएं। तो दोस्तों अब समय है पर्व विशेष उपाय का, और ये पर्व है भानु सप्तमी। विशेष दिन होता है सप्तमी, जब रविवार को पड़ जाए तो भानु सप्तमी का सर्जन होता है। तो ऐसे में क्या करें, सूर्यदेव का पूजन करें और सूर्यदेव पर बारह जायफल चढ़ाएं और चढ़ाए हुए जायफल अपने तिजोरी में स्थापित कर दें। आश्वस्त करता हूं आपको गरीबी से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज हमने बात की साप्ताहिक राशिफल की, और ये साप्ताहिक राशिफल सोमवार बीस फरवरी दो हज़ार तेईस से लेकर रविवार दो हज़ार छब्बीस फरवरी दो हज़ार तेईस तक का। कल आपसे मुलाकात होगी किसी नए विषय को लेकर। आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।